नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका News World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं Uttarakhand की खास खबरों पर। लालकुआ में प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में आज कोरोना वायरस का टीकाकरण शुरू हो गया है। सीएमओ और क्षेत्रीय विधायक नवीन चंद्र टुमका ने संयुक्त रूप से रिबन काटकर शुभारंभ किया है, जिसके बाद स्वास्थ्य केंद्र में बने टीकाकरण कक्ष से पहले टीका कोविड 19 ब्लॉक स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर हरीश चंद्र पांडे को लगाया गया है। वहीं उन्होंने कहा है कि वैक्सीनेशन से लोगों की भ्रांतियां दूर होंगी और अधिक से अधिक लोग इसका लाभ प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही उन्होंने कहा है कि हेल्थ केयर वर्कर ने फ्रंट लाइन वॉरियर के रूप में कार्य किया है, जिससे उनको टीकाकरण लगवाना आवश्यक है। और वहीं हल्द्वानी में सफाई करने गए नगर निगम के कर्मचारी को तीन लोगों ने जमकर पीटा, जिसके बाद पीड़ित नगर निगम कर्मचारी राजेश ने पुलिस से न्याय की गुहार लगाई है। नगर निगम कर्मचारी राजेश का कहना है कि जब वह क्षेत्र में सफाई करने के लिए गया था तो नाइम नाम के एक व्यक्ति ने अपने तीन साथियों के साथ लाठी डंडे से बेरहमी से उसको पीटा है। वहीं सीओ का कहना है कि पीड़ित की शिकायत मिली है, जांच कर इसमें नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी। पश्चिमी विक्षोभ के मार्ग बदलने के चलते फिलहाल दो तीन दिन प्रदेश में मौसम सामान्य रहने की संभावना है। हालांकि हरिद्वार और ऊधम सिंह नगर के मैदानी इलाकों में घना कोहरा रह सकता है। वहीं देहरादून में सुबह कोहरा छाया रहा, हालांकि बाद में धूप खिल आई है। ऊधम सिंह नगर, हल्द्वानी, हरिद्वार में भी आज सुबह कोहरा छाया रहा। अन्य इलाके में धूप खिली हुई है। मौसम केंद्र देहरादून के अनुसार देहरादून में धूप खिली रहने की संभावना है। सुबह और रात हल्का कोहरा रहेगा। हरिद्वार कुंभ मेला 27 फरवरी से शुरू हो सकता है। राज्य सरकार ने वार्ता के दौरान केंद्र सरकार को यह प्रस्तावित तिथि बताई है। मेले में प्रतिदिन 10 लाख और विशेष अवसरों पर 50 लाख श्रद्धालुओं के पहुंचने का अनुमान जता दिया है। 12 साल बाद आयोजित होने जा रहा कुंभ मेला 27 फरवरी से 30 अप्रैल तक आयोजित होगा। हालांकि अभी राज्य सरकार ने विधिवत इसकी घोषणा नहीं की है। ऋषिकेश के फाइनेंसर राजकुमार गुप्ता की हत्या रुपए के लेन देन को लेकर की गई थी। इस हत्याकांड को अंजाम देने के आरोप में पुलिस ने तीन व्यक्तियों को गिरफ्तार किया है। उनसे हत्या में इस्तेमाल वाहन और अन्य सामान बरामद कर लिया गया है। एसएसपी ने इस हत्याकांड का पर्दाफाश करने पर ऋषिकेश पुलिस को ढाई हजार रुपए का पुरस्कार देने की घोषणा की है। देहरादून आईएसबीटी पर रोडवेज कर्मचारी ने महिला के साथ छेड़छाड़ और अश्लील हरकत करने का एक मामला सामने आ गया। महिला ने कर्मचारी को विरोध करते हुए थप्पड़ भी मारे। इसका वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। महिला ने आरोपित कर्मचारी के विरुद्ध पुलिस चौकी में तहरीर दी थी, लेकिन रोडवेज कर्मचारी के दबाव में महिला ने समझौता कर लिया। आरोपित कर्मचारी रोडवेज एम्प्लॉयज यूनियन के पदाधिकारी बताए जा रहे हैं। बागेश्वर में तेज रफ्तार वाहन खाई में गिर गया। इस घटना में छह लोग गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। ग्रामीणों ने पुलिस की मदद से सभी घायलों को अस्पताल में भर्ती करवा दिया है। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है। फिलहाल इस बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। बने रहिए News World India के साथ। नमस्कार।